एस सी कमीशन के चेयरमैन RdrRamshankarKatheria जी तेरह साल तक संघ के प्रचारक रहे, हिंदी विभाग के प्रोफेसर रहे आगरा यूनिवर्सिटी में। इसके अलावा पूर्व केंद्रीय मंत्री भी हैं। किन्हीं कारणों से कैबिनेट से इस्तीफा देना पड़ा और एस सी कमीशन के चेयरमैन हैं और अपनी जिम्मेदारी बाखूबी निभा रहे हैं। आज इनसे बहुत विषयों पर बात करेंगे। कठेरिया साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार।
तमाम उपाय किए जा रहे हैं दलितों को उत्थान के लिए, सरकार ने भी तमाम स्टेप्स लिए, बड़े कानून बनाए, कड़े कानून बनाए, कई प्रावधान हैं, कई एक्टों में संशोधन किया, फिर भी दलित उत्पीड़न रुक नहीं रहा। क्या कारण मानते हैं आप और इसको कैसे फ्रेम किया जाए कि चीज़ों को व्यवस्थित हो सके और मानसिकता लोगों की बदल सके?
देखिए, बात सही है कि जो बहुत सारे प्रयास इस दिशा में हुए हैं कि दलितों का उत्थान हो और दलित स्वाभिमान के साथ जीवन यापन कर सकें। और मुझे ध्यान में आता है कि लोकसभा चुनाव जीतने के बाद पहली बार जब प्रधानमंत्री जी ने जो अपना वक्तव्य दिया था उसमें यही था कि हमारी सरकार गरीबों की सरकार होगी और कमज़ोर वर्ग के लिए सरकार काम करेगी। जहाँ तक आपने जो दूसरा सवाल किया है कि उत्पीड़न रुक नहीं रहा है या जो दलित हैं वो सीधे सीधे पार्टी के साथ या विचारधारा की दृष्टि से जुड़ नहीं पा रहे हैं, तो मैं आपको कहना चाहता हूं कि जो आंकड़े हैं उन आंकड़ों में पिछली सरकार से इस सरकार में कम से कम चार परसेंट का गिरावट है। छोटे छोटे मुद्दों को जिस तरह हाईलाइट किया गया है और इस तरह का एक कोशिश की गई कि ये सरकार दलित विरोधी है, इससे मैं पूरी तरह न सहमत हूं और ना मैं मानता हूं कि दलित समाज के बहुत बड़ा वर्ग है जो सहमत है।
कौन कोशिश कर रहा है ऐसे?
ये जो भी कोशिश करे, देखिए हम, मेरा मानना है कि दलित दल देखिए दे, देश की दलित प्रॉब्लम या दलित की जो समस्या है वो कभी भी राजनीतिक नजरिया से हल होने वाली नहीं है।
मतलब ये एक साजिश एक साजिश रची जा रही है आपके खिलाफ, आपकी पार्टी के खिलाफ।
जब तक देश में राजनीतिक नजरिया रहेगा तब तक ये दलित समस्या का हम मूल समाधान खोजने की कोशिश भले करते रहें, लेकिन उसके सुपरिणाम नहीं आएंगे। हमें देखना होगा कि सामाजिक तौर पर हमें आकलन करना होगा, आर्थिक तौर पर हमें उस ठीक से आकलन करना होगा, हमें शिक्षा के तौर पर हमें आकलन करना होगा।
आपकी सरकार है साहब, आपकी सरकार है साहब, साढ़े चार साल चार साल बीत गए।
तो जो सरकार ने काम किया है उसकी उपलब्धियां भी हैं, उसका परिणाम भी है, उससे सकारात्मक बहुत सारे तथ्य सामने भी हैं। और यदि सामने तथ्य नहीं होते तो मैं ये कह सकता हूं कि पूरे देश के अंदर बिना दलितों के समर्थन के भारतीय जनता पार्टी आज पूरे देश में स्थापित नहीं होती। और उसी का परिणाम है, उसी का परिणाम है ये साढ़े चार साल की सरकार का ही परिणाम है कि साढ़े चार साल की सरकार ने काम किया है, भाषण नहीं दिया है, दलितों के लिए काम किया है। S C S T act पर कितने पार्लियामेंट में कितना लगभग सत्तर अस्सी विषयों को जोड़ करके उसमें उस एक्ट को प्रभावी बनाने के लिए संशोधन किया है।
लेकिन उसका असर नहीं दिख रहा साहब। अगर आप
नहीं, हमारा कहना असर का असर का हम मूल्यांकन ये नहीं करेंगे कि कोई विपक्षी बोल रहा है चिल्ला चिल्ला करके कि भारतीय जनता पार्टी या मोदी जी दलित विरोधी है। ये हमारा आकलन आकलन का पैमाना नहीं होना चाहिए।
जो उनके आरोप है उनको आप नकारिए, उनको आप एक्सपोज कीजिए।
नहीं, हम तो नकार रहे, नकार नहीं रहे, दलित समाज नकार रहा साहब। पूर्वांचल में हम सरकार बनाते हैं, देश के अलग अलग स्टेट में भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाती है। हम जहां जाते हैं वहां हर क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी में दलित समाज के लोग खड़े हुए हैं, तो ये कम बात नहीं है। लेकिन सामाजिक व्यवस्था को परिवर्तन करने के लिए राजनीतिक सत्ता पर्याप्त नहीं है। ये सामाजिक परिवर्तन का जो सोच है, ये दोनों पक्ष का जो सोच है, चाहे सवर्ण हो, चाहे दलित हो, चाहे पिछड़ा हो, ये सामाजिक व्यवस्था के अंतर्गत ही उसमें परिवर्तन की प्रक्रिया धीरे धीरे शुरू होगी और उसी से सुधार की पूरी संभावना है। सरकार या किसी राजनीतिक दल से पूरी संभावना हम नहीं मान सकते। उसके लिए विकास हो सकता है, उसके लिए सम्मान हो सकता है, उसको अधिकार मिल सकता है, लेकिन उसी के साथ साथ सरकार के साथ साथ सामाजिक व्यवस्था भी हमारी मजबूत होनी चाहिए और सामाजिक व्यवस्था की परिवर्तन की दिशा भी मजबूत होनी चाहिए। तब मैं मानता हूं कि जो दूरी है ये दूरी कम होगी।
लेकिन सर अगर देखें एक आंकड़े एन सी आर बी की रिपोर्ट है, या एन सी आर बी की रिपोर्ट पिछले दस वर्षों में करीब छाछठ फीसदी दलित उत्पीड़न के मामले बढ़े हैं।
एन सी आर बी में देखो
कहाँ समाज कहाँ से कहाँ जा रहा है, लोग चांद पे जाने की बात कर रहे हैं, विकासशील देश की बात कर रहे हैं, दुनिया में हम अपने आप को एक विकासशील देश के रूप में प्रस्तुत करते हैं, लेकिन छियासठ फीसदी मामले सिर्फ दलित उत्पीड़न के बढ़े हों, ये अपने आप में चिंता का विषय नहीं है?
कि आप नहीं नहीं ये ये इससे मैं सहमत नहीं हूँ कि एन सी आर बी की जो रिपोर्ट है छाछठ परसेंट ये मुद्दे बढ़े।
पिछले दस वर्षों में
मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो हमारी अभी सरकार, जो हम कह सकते हैं कि सरकार में आप रिकॉर्ड उठा लीजिए, तीन चार परसेंट की गिरावट आई है। और इसी के साथ मैं ये भी कह सकता हूँ कि एक माहौल बनाने की कोशिश जरूर की गई है।
कौन लोग हैं सर वो इसके पीछे कि जो माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं?
वो लोग जो सत्ता जिनको नहीं मिल पाई है वो लोग हैं जो सत्ता के लिए परेशान हैं।
आप भी इसके लिए मानते हैं कि आप
जो सत्ता के लिए परेशान हैं वो सबसे जल्दी कोई दूर हो सकता है, सबसे जल्दी कोई आ, एक तरह से कहा जाए कि इस तरह मोटिवेट हो सकता है बातों में, तो वो कम पढ़ा लिखा है, कमज़ोर वर्ग का है, आर्थिक दृष्टि से वो दलित है या पिछड़े वर्ग के लोग हैं, तो वही कोशिश हो रही है।
तो कहीं आप भी तो उसका शिकार नहीं हो गए?
नहीं नहीं, शिकार का सवाल नहीं,
एच आर डी में एच आर डी में मंत्री थे और अचानक एक छोटा सा मामला उठा दिया गया और उसको फिर इतना तूल दिया गया।
नहीं नहीं मैं मैं एच आर डी में मिनिस्टर था, अब मैं यहाँ कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा हमको प्राप्त है। यहाँ बैठ कर के मैं पूरे देश भर के आ, बहुत सारे लोगों की ज़्यादा सेवा कर रहा हूँ, मैं समझता हूँ, और कोई शिकार का विषय तो नहीं है। और राजनीति में शिकार का मैं मानता भी नहीं हूँ कि कौन शिकार होता, क्या कब शिकार होता है, तो विषय मानता नहीं।
लेकिन उन आरोपों में कितनी सच्चाई रही है जो आप पे लगाए गए कि आपने स्नातक और आपने जो पी जी की जो अंकपत्र लगाए उनमें कहीं ना कहीं जालसाजी है, फोर्जरी है, कुछ ना कुछ उसमें आपने बनाकर प्रस्तुत किया, कितनी सच्चाई है? तमाम तरह के आरोप लगते रहे।
वो तो आज भी मैं प्रोफेसर हूँ और मायावती जी की सरकार थी, मायावती जी ने सब इस तरह की, मायावती का जो कैंडिडेट था कुंवर चंद, उन्हीं की सरकार थी, उनके शिक्षा मंत्री ने, उनके गवर्नर ने, उनके जन कौन कौन ने, सब उसमें होता तो मेरे खिलाफ एफ I R होके जेल चला जाता मैं।
मतलब एक तरह से ये पूरी तरह से केवल प्रोपेगेंडा रहा।
ये तो ये तो उनका चुनाव के समय एक प्रोपेगेंडा था, बाद में उसमें कोई दम नहीं मिली तो खत्म हो गया, नहीं तो वो जेल भेज देते।
मतलब विधानसभा चुनाव में केवल आपको नहीं, लोकसभा चुनाव में तो ये मामला उठा लेकिन होता, लेकिन बाद में जब आप मंत्री बने उसके बाद तो और तेजी से ये मामला उठाया गया।
नहीं, लोकसभा चुनाव में लोग नहीं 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 फिर वो दबा हुआ फिर निकाल निकाल लिया कहीं से चल चालू करने के लिए।
तो मतलब ये एक साजिश थी सोची समझी।
तो वो तो साज वो देखिए, राजनीति में दूसरा साजिश कर रहा है, करेगा, ये स्वाभाविक है, इसको कोई अस्वाभाविक नहीं है।
मान कटेरिया साहब, मैं फिर से उसी मुद्दे पर आता हूँ। उत्तर प्रदेश में आपकी सरकार है, राजस्थान में आपकी सरकार है, मध्य प्रदेश में आपकी सरकार है, गुजरात में आपकी पार्टी की सरकार है। इन चारों राज्यों की बात करें तो दलित उत्पीड़न के सबसे ज्यादा मामले इन्हीं राज्यों में दर्ज किए गए।
देखिए, पहली पहली बात तो ये है कि पूरे देश में हमारी सभी राज्यों में सरकार है, इसलिए आप इन राज्यों नहीं नहीं आप आप देखिए, आपने आप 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 केरल के आंकड़े उठा लीजिए, आप पश्चिम बंगाल के उत्पीड़न के आंकड़े उठा लीजिए।
नहीं, इन चार राज्यों में ज्यादा, बाकी राज्यों में तो अभी
ये ठीक है कि हरियाणा में भी हैं, राजस्थान में भी घटनाएं हो रही हैं, आपने गुजरात की बात कही, गुजरात में भी घटनाएं हो रही हैं, लेकिन घटनाओं के पीछे सरकार का कोई पक्ष है या सरकार के कारण है, ऐसा मैं नहीं मानता हूं। कुछ घटनाएं स्वाभाविक रूप से होती हैं। ये जो दलित और सवर्ण और ये जो सोच है, इस सोच के कारण होती है, और टोटल करके उसको जब हम जोड़ते हैं तब हम एक दलित को बेस मान करके घटना घटते हैं।
सपा और बसपा अगर गठबंधन होता है या कांग्रेस भी उसमें शामिल होने की बात चल रही है, इनका गठजोड़ अगर होता है, चाहे आगरा हो या दूसरे लोकसभा क्षेत्र हो, फर्क पड़ेगा?
नहीं नहीं, ये ठीक है, गठबंधन में मैंने कहा ना कि गठबंधन से
और कितना मजबूत आप मानते हैं इसे?
देखिए उनका, मैंने पहली बात तो उनका गठबंधन ये बेमेल गठबंधन है।
क्योंकि अब तक उनका गठबंधन सफल रहा है।
ये वो देखिए, उदाहरण अलग हो सकता है, मो, मो, हर एक मॉडल नहीं हो सकता है।
आपने कैराना देखा, चुनाव आप हारे, गोरखपुर आप
उन्होंने उदाहरण के रूप में एक कोशिश की, मायावती जी नहीं लड़ी,
सब गोरखपुर और कैराना तो आपकी परंपरागत सीट मानी जाती थी,
मान लिया मान लिया मान लिया उपचुनाव में कोई प्रधानमंत्री नहीं बन रहा है। दो हज़ार उन्नीस में प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी बनेंगे।
लेकिन ये फिल्म का ट्रेलर तो मान सकते हैं ना इसे,
फिल्म का ट्रेलर सही नहीं होता है। हाँ, हमारे लिए, पार्टी के लिए सही हुआ कि हमें और मेहनत करना चाहिए।
कैसे?
कमजोर वर्ग है, दलित वर्ग है, पिछड़े वर्ग है, ये सब लोग जो विकास के काम उनके हो रहे हैं, समझाने की जरूरत और है।
लेकिन साहब, एक कठेरिया साहब, एक बहुत बड़ा विषय है कि जहां आप लोग ढाई लाख, तीन लाख, चार लाख वोटों से जीत रहे थे, वहां आप पचास हज़ार, साठ हज़ार, इकसठ हज़ार, पैंतालीस हज़ार से हार रहे हैं। तो ऐसे आपको ऐसा लगता नहीं कि ये अगर दो हज़ार उन्नीस तक ये बरकरार रह गया यही टेम्पो, तो आप तो सारी सारी की सारी सीटें हार जाएंगे?
ये जो गठबंधन मैंने कहा ना कि ये ऊपर ऊपर से हो रहा है, जब इस चुनाव में दोनों लोग खड़े होंगे ना तो यही आपस में एक दूसरे को हराने की कोशिश करेंगे। ये अपने वर्चस्व की लड़ाई लड़ेंगे, एक दूसरे के वर्चस्व की लड़ाई नहीं लड़ेंगे। ये सपा बसपा को मजबूत नहीं चाहेंगे, बसपा सपा को मजबूत नहीं चाहेंगे।
विश्व के मानकों में देखें तो ताजमहल आज के दिन पहला सबसे बड़ा अजूबे के रूप में शामिल किया गया और सबसे ज़्यादा वोट भी मिले विश्व में उसको। लेकिन यदा कदा आपकी पार्टी के जो लोग हैं कहते रहते हैं, सुब्रमण्यम स्वामी की बात करें या तमाम और ऐसे लोग हैं, बयान आते रहते हैं कि दरअसल ताज हमारा शिव मंदिर था और ताजमहल को लेकर विवाद कहीं ना कहीं खड़ा होता। तो आपको ऐसा नहीं लगता कि विश्व स्तर पर जब इस तरह की बातें आएंगी तो उसकी जो मौलिकता है, उसकी जो अपनी विश्वसनीयता है, जिसके लिए वो जाना जाता है, उस पर्यटकों को कहीं ना कहीं उसको धक्का लगेगा?
नहीं, ताजमहल है, ताजमहल ही रहेगा।
नहीं, लेकिन आपकी पार्टी के लोगों का कि पहले ये शिव मंदिर था, इसको तोड़कर जो है।
वो कोई मत, अरे ये तो कोई <clears throat> देखिए, अपना अपना मत हो सकता है, अपना अध्ययन और अपने अध्ययन के अनुरूप उस पर अपना बोलना ये एक स्वतंत्रता है, बोलते हैं। लेकिन मुझे लगता है ताजमहल ताजमहल रहेगा।
एक अंतिम सवाल मेरा, उत्तर प्रदेश सरकार कैसा काम कर रही है? क्योंकि आपके कार्यकर्ताओं से भी जब मैं बात करता हूं तो कई बार इस तरह की सामने आती है बात नहीं कि कार्यकर्ता थोड़ा सा नाखुश है और उसी का नतीजा ये लोग कहते हैं आपके पार्टी के कार्यकर्ता कि कार्यकर्ताओं की उदासीनता की वजह से ही गोरखपुर, फूलपुर और कैराना का चुनाव आप लोग हारे हैं। तो आपके हिसाब से उत्तर प्रदेश सरकार कैसा काम कर रही है और यदि कुछ बदलाव की संभावना है तो किस तरह के बदलाव की संभावना है?
देखिए, मैं कह सकता हूं कि एक साल में उत्तर प्रदेश की सरकार ने जो एक तरह से उत्तर प्रदेश में गुंडा राज था वो खत्म हुआ।
शिक्षा के क्षेत्र में बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ, किसानों के लिए पहली बार बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ, किसानों को कर्ज मुक्त किया गया, छत्तीस हजार करोड़ रुपया गन्ना का सारा भुगतान किया गया, ये बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ। पहली बार आलू का सरकारी रेट घोषित हुआ, पहली बार गेहूं का रेट साढ़े सत्रह सौ रुपया घोषित किया उत्तर प्रदेश की सरकार ने। तो पहली बार लॉ एंड ऑर्डर स्थापित हुआ, शिक्षा के क्षेत्र में एक बहुत अच्छा काम किया, किसानों के लिए बहुत सारी सुविधाएं दी। और एक बात आपको बताता हूं, आम गरीब के लिए आप किसी गांव में जाइए, जब हम आजकल गांव की चौपाल में जाते हैं तो उस चौपाल में हजार पांच सौ लोग आते हैं, और जब मैं पूछता हूं कि आपके घर पे शौचालय कितने लोगों के बने, तो दो सौ लोग हाथ उठाते हैं कि मेरे घर पर शौचालय बन गया, मोदी जी ने मेरे घर में शौचालय बनवा दिया, इज्जत घर बनवा दिया। गांव में लोग कह रहे हैं कि पहली बार जो राजीव गांधी जी ने बोला था कि एक रुपया भेजता हूं गांव में पंद्रह पैसा जाता है, आज मैं कह सकता हूं कि नरेंद्र भाई मोदी जी एक रुपया भेजते हैं तो एक रुपया जब भेजते हैं साहब तो पूरा एक रुपया गांव के विकास में लगता है। ये अंतर है कांग्रेस और बी जे पी की सरकार में।
चलिए कठेरिया जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमसे बात करने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे हमारे साथ रामशंकर कठेरिया जी, आगरा से सांसद हैं और एस सी कमीशन के चेयरमैन हैं। तमाम विषयों पर बड़ी बेबाकी से इन्होंने जवाब दिया और दलित उत्पीड़न के मुद्दों पर साफ इनका कहना है कि मुद्दे कम हो रहे हैं, लगातार इन पर गिरावट आ रही और हमारी भी यही कामना है और शुभकामना भी है इनको कि लगातार इस पर गिरावट आए, क्योंकि देश की अखंडता के लिए ये बहुत ज़रूरी है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।